मैं आप लोगों को दुनिया के सबसे ख़तरनाक बिच्छू के बारे में बताऊंगा। जैसा कि आज मैं बात करने आया हूँ, आपको बता दूं Red Scorpion के बारे में। वैसे देखा जाए तो जो Red Scorpion है वह दुनिया का सबसे ख़तरनाक बिच्छुओं में से एक माना जाता है, और वो ऐसा इसलिए क्योंकि उसकी जो जहर होती है वह बहुत ही पावरफुल होती है। इसलिए मैं आपको इस जगह लेके आया हूँ बिच्छू के बारे में बताने के लिए। अभी जैसे कि देख लो आप, यहाँ का जो लोकेशन है यहीं मिलेगा आपको ज़्यादा। और आज मैं आपको Red Scorpion के बारे में बताऊंगा। जैसे कि देख लीजिए, एक बिच्छू मुझे नज़र आ गया है और अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये बहुत ही जहरीला बिच्छू है, ये नज़र आ गया है। देखिए, ये देखिए, बहुत ही आक्रामक आक्रामक दिख रहा है ये। देख लीजिए, ये आप आप जैसा कि देख रहे हैं, देखिए कैसे कैसे डंक मार रहा है। देखिए, वैसे अगर आप इस बिच्छू के बारे में ना जानते हो तो इसे हाथ से ना छुएं, क्योंकि ये बहुत ही जहरीला हो सकता है। और इसका जहर इतना खतरनाक है कि ये एक व्यक्ति को लगभग 24 घंटे तक वह बेड पर सुला सकती है, मतलब कि मौत के घाट तक पहुंचा सकती है। लेकिन अगर आपको सही नॉलेज ना हो तो आप इसे ना छुएं, ना हाथ से पकड़ने की कोशिश करें। आप देख सकते हैं यहाँ, और मैं अब इसे पकड़ने की कोशिश करूँगा, देखता हूँ ये मुझे डंक मारने की कोशिश करता है या नहीं करता है। देख सकते हैं जैसे कि दोस्तों, ये है Red Scorpion और ये बहुत ही जहरीला हो सकता है। आप इसके डंक को देख सकते हैं। देखिए, ये जो है ये जहर रिलीज़ कर रही है। आपको अगर मैं कैमरे के पास लेके आऊँगा तो आप देखिएगा इसके, देखिए आप इसके डंक को देख सकते हैं, ये जहर कैसे रिलीज़ कर रही है। अगर आपको दिख रहा हो तो देखिएगा गौर से। और मैं आपको इसी की इसी बिच्छू के बारे में बताने वाला हूँ। तो अब हम बात करते हैं इस बिच्छू की बात। देखिए दोस्त, ये सबसे ख़तरनाक बिच्छू है। कृपया करके इसे हाथ से ना पकड़ें और जहाँ भी दिखे आप इसे सावधानी से इंसानी आवाज़ से इसे दूर कर दें। और वैसे तो मैं बता दूं, इसकी एक फ़ायदा, इस बिच्छू का एक फ़ायदा ये है कि जो कैंसर बीमारी है उसके सेल्स को दोबारा मतलब कैंसर को कम करने के लिए इसके जहर को प्रयोग किया जाता है। हमारे जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने पता लगाया है कि कैंसर के इलाज में, कैंसर के उपचार में हम इसके जहर का प्रयोग करते हैं। और इसका जो जहर है वह न्यूरोटॉक्सिन है, क्लोरोटॉक्सिन है। क्लोरोटॉक्सिन का जहर ऐसा होता है जो कैंसर के सेल्स को डीएक्टिवेटेड कर देता है, और इसलिए हम इस बिच्छू के एक फ़ायदा को देख सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको इस बिच्छू के बारे में मैंने आपको बता दिया है जहाँ तक, और आप इसे देख भी रहे हैं। मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ये जो बिच्छू है ये बहुत ही बड़ा है और ये Red Scorpion जाइंट है और ये बहुत ही आक्रामक लग रही है। आप इसे कृपया करके घर पे ना पकड़ें। मैं एक्सपर्ट हूँ इस मामले में, इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ पकड़ के। कृपया करके इसे घर पे ना पकड़ें। और प्लीज़ देखिए, देखिए आप जैसे कि देख रहे हैं कितनी फुर्तीली, मतलब ये मुझसे कितना छूटने के लिए, देखिए अभी मैं इसको छोड़ूंगा तो आप देखिएगा ये कैसे तुरंत ही भागने की कोशिश करेगी। आप खुद देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो कृपया करके इसे घर पे ना ट्राई करें।
आप देख सकते हैं जैसे कि ये भी अभी मैं आपको दिखाऊंगा, ये बहुत ही आक्रामक है और देखिए कैसे छुप गई है ये। वैसे तो ये छुपती नहीं है, लेकिन इसे पता चल गया है कि मैं एक्सपर्ट हूँ इसलिए। बाकी अगर कोई नौजवान होगा तो देखिए देखिए आप देख सकते हैं कितनी फुर्तीली से भाग रही है। तो ठीक है दोस्तों, यही था
Red Scorpion जाइंट के बारे में मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको और भी अच्छी तरह से जानना है तो आप इसके ऊपर किताबों में पढ़ सकते हैं। वैसे मैंने आपको जहाँ तक है सही तरह से समझा दिया है। लेकिन अगर आपको मैं अब इसके उपचार की बात बताता हूँ, अगर किसी को ये बिच्छू काट लिए तो उसका उपचार कैसे करें, अब ये बात ध्यान से सुनिए। आप सबसे पहले तो अगर मान लो कि मैंने मतलब कि मान लो कि मेरी उंगली पे बिच्छू ने काट लिया है, तो अब मैं इसे क्या करूँगा, इस जहाँ पर मुझे काटा है मैं उस जगह को टाइटली किसी रस्सी से बांध लूँगा। बांध के उसको हार्ट लेवल से नीचे रखूँगा। हार्ट लेवल मतलब ये मेरा हार्ट है, तो इससे मैं इसको नीचे रखूँगा। नीचे रखने के बाद मुझे क्या है कि इस उंगली को हिलाना नहीं है और मुझे घबराना नहीं है, मुझे सांसें गहरी सांसें लेनी होगी, क्योंकि जब ये बिच्छू काटती है तो इसका जहर में क्या होता है कि ये हमारी सांस प्रणाली, श्वास प्रणाली को कम कर देती है, अर्थात हम फिर सांस नहीं ले पाते हैं। इसलिए आपको मैं यही कहूँगा कि आप घबराएँ ना, सही तरह से आप अपनी सांसों को लंबी लीजिए और फिर जाके आपको थोड़ा राहत मिलेगा। और उसके साथ आप फिर जल्द ही किसी नज़दीकी डॉक्टर के पास जाएं और उससे बाकायदा इलाज करवाएं। प्लीज़ मैं तो आपको यही कहूँगा कि किसी तांत्रिक वांत्रिक के चक्कर में ना पड़ें, आप सीधे डॉक्टर के पास जाएं और वहाँ पर आप डॉक्टर को बताएं कि आपको बिच्छू ने काटा है। वैसे आप घबराएं ना, क्योंकि इससे जान वैसे नहीं जाती है, लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा कि अगर बिच्छू जो ज़्यादा जहरीला है तो आपकी हो सकता है जान भी जा सकती है और आप नज़दीकी डॉक्टर के पास जाके इसका उपचार करवा सकते हैं। तो यही थे मेरी Red Scorpion के बारे में। धन्यवाद।